अब चिनाई ठीक करने के बाद वहाँ पे मार्जिन ठीक है, यहाँ पे मार्जिन टेढ़ा आ रहा है। तो काफ़ी टाइम समय निकालने के बाद मैंने धागे से सारा चेक कर लिया कि दिक्कत कहाँ आ रही है, तब भी नहीं पता लगा मेरे को। मैंने ये टाइल भी चेक कर ली कि यहाँ पे थोड़ा सा प्लस्तर यहाँ नीचे नीचे से अंदर है, ऊपर ठीक है, क्या इसकी वजह से है, तब भी नहीं कुछ हुआ। फिर मैंने टाइल नपवाई, यहाँ से लेके इस कोने वाली टाइल नपवाई और फिर यहाँ की टाइल नपवाई। यहाँ की टाइल नापी राजेंद्र, ये देखो ये छोटी टाइल है पर मैं बड़ी टाइल नपवा देता हूँ। ये आ रही है आपकी चौदह इंची और वहाँ की नापी राजेंद्र, ये आ रही है देखो आपकी साढ़े पंद्रह इंच की टाइल यहाँ आ रही है, साढ़े पंद्रह से तो ज़्यादा ही है।
साढ़े पंद्रह से ज़्यादा है,
तो यहाँ पे आपकी ये टाइल आ रही है, ठीक है जी।
चालीस एम
भाई वहाँ पर दीवार है तो वहाँ साढ़े पंद्रह से ज़्यादा ही है, यहाँ पे भी दीवार है और मैंने दीवार से ये देखो अंदर वाली टाइल ही करी है तो चौदह है। सारा कुछ करने के बाद मेरे को तब भी पकड़ में नहीं आई दिक्कत क्या है। फिर या तो इस कमरे की टाइल लगाई हुई गलत है या छज्जे की टाइल लगाई हुई गलत है, एक चीज़ गलत है। फिर मैंने धागा लगाया यहाँ पे, भाई ये सीधी सही चली आ रही है, तो ये देखो ये धागा सही लाइन में गया है, ये धागा सही लाइन में गया हुआ है। यहाँ पे अब टाइल थोड़ी फालतू निकली हुई है, देखो ये यहाँ पे, तो मैंने मार्जिन छोड़ दिया, धागा लेके यहाँ आ गए। अब ये राजेंद्र ये ना, नाप के दिखा दियो। अब ये देखो इस कोने से नापा ही आ रहा है आपका साढ़े नौ से थोड़ा सा फालतू है, ये देखो आप। अब ये वाला दिखाना, ये देखो ये पूरा पूरा दस आ रहा है, आधा इंच का फर्क है। ये हो गया। उधर वाला पॉइंट दोबारा दिखा दो ना, उससे फर्क नहीं पड़ेगा, लगेगा टेढ़ी लगा रखी है इसने। ये ये देखो यहाँ पर आ गया आपका थोड़ा आधा इंची से कम का फ़र्क, यहाँ से आधा इंच या कम का फ़र्क है, तभी ये दिक्कत आ रही है। क्योंकि इधर से आप, मैंने उस टाइल को, उस टाइल की लाइन को वहाँ से भी नाप के देख लिया तो भी मेरे को लाइन में ही दिखी, पर फ़र्क कहाँ पड़ रहा है। अब ये गलत क्यों हो रही है? यहाँ से इस पॉइंट से ये पॉइंट भी नाप के देख लिया, उस कोने से वो पॉइंट भी नाप के देख लिया, बीच में ठीक कर भी दी, तो फिर इतनी दिक्कत क्यों आ रही? तो दिक्कत इसी की है। वहाँ पे साढ़े पंद्रह इंची टाइल लगा दी, यहाँ पर आपके चौदह इंची टाइल लगा दी। इस साइड से कितना फ़र्क है?
उतना ही हो तो बराबर।